हेलो बच्चों, मैं Deepa Verma Abhipsa Education For Excellence के इस ई लर्निंग क्लासेस में आप सभी का स्वागत करती हूँ। जैसे कि हम अपने एग्जाम सीरीज में बढ़ चुके हैं और हमारा हमारा मिशन क्या है, मार्च मिशन, जिसमें हमें क्या है पूरे सामाजिक विज्ञान के पूरे 21 अध्यायों की तैयारी करनी है, 9 इकाई 21 अध्याय है ना। तो इसी के क्या है, हम एक से एक बाद एक एक अध्याय पढ़ते जा रहे हैं और इसी के साथ मैं क्या है आपके विज्ञान की bhautiki को भी डील करना शुरू कर चुकी हूँ, है ना। तो आपको क्या करना है, इसी के अकॉर्डिंग आपको अपने, अ, शेड्यूल बनाकर रखना है कि भैया हर दिन ऐसे वीडियो आएंगे तो एक एक दिन मुझे वीडियो देखते चलना है, ठीक है, इसमें कोई देरी नहीं करनी है ना। तो चलो, हमारा आज का इकाई क्या था भाई, इकाई 6। हम क्या इकाई 6 पढ़ रहे थे जिसमें हमने मानव संसाधन को डील कर लिया था। आज हम स्वतंत्र भारत में लोकतंत्र और राजनीतिक संस्थाओं की कार्यप्रणाली, ठीक है, इससे मतलब क्या है, हम अपने आम चुनाव को पढ़ेंगे, है ना, फिर विदेशी नीति को देखेंगे, ये सब चीजें करना है ना। इस चैप्टर से 2 और 3 अंक के आएंगे, मतलब 50 से 75 शब्दों में आपको आंसर लिखने होंगे, तो ज्यादा बड़े-बड़े आंसर फ्रेम नहीं करने आपको। क्या है, 6 से 7 लाइन में, 4 लाइन में इस आंसर को तैयार करना है। इट मीन्स आपको छोटे-छोटे फैक्ट्स याद करने हैं, है ना, एनालिसिस देखना है और उसी के बाद क्या उसके आंसर्स तैयार करने हैं, ठीक है। इस चैप्टर में ज्यादा बड़े क्वेश्चन नहीं आएंगे, मैं फिर से बोल रही हूँ, ज्यादा बड़े क्वेश्चन नहीं आएंगे। ये बहुत छोटा सा अध्याय है और आपको क्या है, मैंने मानव संसाधन ऑलरेडी करा चुका है। अभी आज के क्या करने वाले हैं हम, स्वतंत्र भारत में लोकतंत्र, मतलब आम चुनाव क्या होता है, दिल्ली ने, ने, दलीय राजनीति क्या थी, ये सब चीजें हम पढ़ेंगे, ठीक है। चलो अपने चैप्टर में आ जाते हैं। ये क्या है हमारा अध्याय 14, ठीक है, कि राजनीतिक शास्त्र के अंतर्गत, ठीक है। चलो अगर ये हम पूरा मैप देखें तो पहला क्या पढ़ना है भाई, पहला आम चुनाव कब हुआ था, 1952 में, है ना। फिर एक दल का वर्चस्व किसका था भाई, कांग्रेस का। 3 चुनाव में क्या है, इन्हीं का आया था, लेकिन आफ्टर क्या हुआ, 67 के बाद क्या हुआ, चीजें चेंज हुई, बहुत सारे दल आए, तो फिर क्या उसमें इक्वेशन चेंज हुए, है ना। जमींदारी प्रथा का 1956 से क्या, पहले क्या था, अंग्रेजों के जमाने में जमींदारी प्रथा चली थी, मालगुजारी, गौटिया, ये सब चलता था। तो क्या था, ये पूरा जो गांव का खेत क्या था, एक ही के पास होता था, वो क्या करता था, जमींदारी वसूलता था, फिर किसको, अंग्रेजों को देता था। तो इसको क्या हमने चेंज किया, क्या किया, पूरे लगभग 200 लाख किसानों को क्या किया, जमीन आवंटित की, फिर उसके अकॉर्डिंग क्या करने लगे, वो खेती करने लगे, ठीक है। हिंदू कोड भी लिए बहुत ज्यादा, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट आपको इस चैप्टर में पढ़ना है, इससे क्वेश्चन आएंगे ही आएंगे, है ना। अगर कुछ नहीं आया तो इसको बहुत अच्छे से करके जाना मेरे बच्चों, है ना। उसके बाद क्या है, राज्य का पुनर्गठन, मतलब राज्यों का निर्माण कैसा हुआ, आपको ये पढ़ना है। विदेश नीति, पंचशील सिद्धांत आपको यहाँ पे पढ़ना है, ठीक है। 1967 के बाद प्रमुख घटनाएं क्या हुई, बैंकों का केंद्र, बैंकों का क्या, क्या किया गया, हमने राष्ट्रीयकरण किया, बांग्लादेश में युद्ध हुआ, कांग्रेस का विघटन हुआ, आपातकाल कैसी घटनाएं। तो ये सब चीजों को आपको दो दो लाइन में लिखना है, क्योंकि इसमें क्या 2 से 3 मार्क्स से क्वेश्चन है ना, मतलब आपको 60 से 75 शब्दों में ही करना है। 60-75 शब्दों मतलब बोला जाए तो क्या है भैया, आपके 2 मार्क्स 70 वर्ड है ना, तो किया 7 से 8 वर्ड में, मतलब लाइन में आपका ये खत्म होना चाहिए, इसी के अकॉर्डिंग आपको तैयार करनी है, ठीक है। चलो हम अपने क्वेश्चंस पे आते हैं।
पहला क्या है, पहला क्वेश्चन ही पहला आम चुनाव कराने के लिए सरकार को बहुत से परिश्रम करना, इसका उल्लेख कीजिए, है ना। दूसरा है, पहला आम चुनाव करवाने के लिए सरकार को क्या-क्या तैयारियां करनी पड़ी। तीसरा, पहले आम चुनाव की तीन खास बातें, मतलब इसमें पूरे किसकी बातें करनी है भाई, आम चुनाव। हमारा चैप्टर का पहला टॉपिक क्या है, आम चुनाव, ठीक है। चलो आम चुनाव पर चलते हैं। पहला आम चुनाव कब हुआ था भाई, 1952 में, ठीक है। आजादी के बाद तुरंत हमारी आजादी 47 को मिली थी, हमारा जो हमारा संविधान है 50 में तैयार हो गया था, तो तुरंत कहा गया था कि चुनाव कराना चाहिए। लेकिन क्या पूरा चुनाव कराना हमें 2 साल का वक्त लगा, हमें उसकी तैयारी करनी पड़ी, ठीक है। तो ये चुनाव बहुत सबसे अहम चुनाव था, क्योंकि उस समय लगभग 85% जो जनसंख्या थी हमारी वो क्या थी, निरक्षर थे, वो पढ़े लिखे नहीं थे। तो सबसे बड़ी चुनौती आई कि भैया उनको हम मतलब नाम कैसे पढ़ेंगे, क्योंकि लोग तो नाम पढ़ना भी नहीं जानते थे ना। तो बच्चों जब आप भैया अभी हो, आपको कोई चीज़ें नहीं पता चला, समझ लीजिए आपको अभी हम छत्तीसगढ़ के लोग हैं, हम लोग हिंदी भाषा पढ़ सकते हैं, अगर आपको कन्नड़ में कुछ लिख दे, दे, दे दिया जाए तो आप पढ़ पाएंगे क्या, नहीं। तो सेम सिचुएशन वहाँ पे क्या हुई, जो भारत की जनसंख्या थी उनके साथ हुई कि भाई उनको तो पढ़ना लिखना आता ही नहीं है, वो लोगों के कैसे मत पत्र को पढ़ेंगे कि इसका नाम क्या है। तो क्या किया गया, अलग अलग नामों वालों को चिन्ह बनाया गया, अलग अलग बक्से डाले गए कि अगर आपको फलाना व्यक्ति को ये फलाना को देना है तो उस फलाने वाले को ये फलाने डब्बे में डालना है, ऐसा रहेगा। अगर तो चेतराम ला देना है तो चेतराम के एदे हरे भैया साइकिल वाले तो चेतराम पर साइकिल में से थप्पा मारबे और वही डब्बा में डालबे, ये चीज बता के दिया गया है ना। जैसे मैं हारा भैया दुलारू, दुलारू के का से है भैया पंजा छाप, दुलारू के का है साइकिल छाप। तो इस टाइप को क्या क्या बताया गया कि भैया आपको इस वाले नाम के व्यक्ति के लिए ये है, आपको जहां पे ये दिखेगा वहां जाके मत पत्र डालना है, ठीक है। नए संविधान के अनुसार पहले आम चुनाव आयोजित करना भारतीय लोकतंत्र की स्थिरता और सफलता के लिए महत्वपूर्ण थी, क्योंकि हमने अपने गणतंत्र हमारे संविधान में क्या किया कि भारत लोकतांत्रिक देश होगा, मतलब यहाँ लोगों के द्वारा चुनी गई सरकार होगी। तो भैया जब हमारा देश स्वतंत्र है तो हमें तो लोगों के द्वारा चुने हुए लोग ही चाहिए ना, इसलिए क्या था, चुनाव कराना बहुत अत्यंत आवश्यक था। हम लगभग 18 करोड़ लोगों का मतदान करना था, इसके लिए बहुत सारी तैयारी करनी जरूरी थी। पहली बार हर वयस्क महिला और पुरुष को चुनाव मतदान करने का अधिकार था। इससे पहले क्या हो रहा था, 1935 अधिनियम के अनुसार कुछ धर्म के आधार पर कुछ अमीरों को ही प्रदान था, लगभग 10% लोग ही भारत की जनसंख्या के लोग क्या थे, वोट दे पाते थे। लेकिन यहाँ पे क्या 18 वर्ष से इक्कीस, इक्कीस वर्ष से ऊपर जो भी थे, उस टाइम क्या था 21 वर्ष, 21 वर्ष से जो भी अधिक है, महिला पुरुष हर किसी को अधिक मत देने का अधिकार मिल चुका था, ठीक है। तो यह सबसे बड़ी उपलब्धि थी, ठीक है। भारत के भौगोलिक विस्तार और यातायात की समस्याओं को देखते हुए यह बहुत आसान काम नहीं था कि इतने बड़े जनसंख्या को हम दे सके, ठीक है। मतदाताओं को चुनाव प्रक्रिया समझाना, उन्हें मतदान करके तैयार करना, सुदूर अंचलों में भी देश के 85% लोग निरक्षर थे, वे कैसे उम्मीदवारों का नाम पहचान करेंगे, ये सबसे बड़ी क्या थी, चुनौतियां थी, ठीक है। तो चुनाव आयोग ने क्या किया, एक नवाचार करके मतपत्र में उम्मीदवारों को अलग अलग चिन्हों के द्वारा दिखाया, प्रत्येक उम्मीदवार के लिए अलग बक्सा रखा गया और मतदाता को अपनी पसंद के उम्मीदवार के वोट उस उम्मीदवार के लिए निर्धारित बक्से में डालना था। जैसे दुलारू के साइकिल छापे भैया, तो दुलारू में अगर तो दुलारू डालना है तो, तो साइकिल छापा डब्बा जे में दिखी गुलाबी डब्बा वही में डाल देवे, ऐसा बता के भेजा गया है ना। कई गाँव में भी तो भैया क्या हुआ, अगर पता था कि भैया हमको नहीं पता क्या किस पूरे गाँव वालों को कि किसको वोट देना है, तो क्या किए गए, दो लोगों को खड़े कर दिया अखाड़े में, अगर ये वाला व्यक्ति जीतेगा तो हम दुलारू देबो, ये जीती तो हम खिलावन ला देबो, इस टाइप का भी काम किया गया पता है कई गांवों में। तो आम चुनाव क्या था, जो भारत का पहला आम चुनाव था, बहुत ही सफल रहा और बहुत ही बड़े लेवल पे किया गया था, ठीक है। तो आपको क्या ये सब बातें वहां पर डालनी होगी, ठीक है। पहला आम चुनाव की अगर खास बातें किया जाए, पहली बार वयस्क मताधिकार प्रणाली का इस्तेमाल करके देश के सभी नागरिकों को वोट देने का मौका मिला, सही बात है। सरकार के सुदूर ग्रामीण क्षेत्रों तक मतदान केंद्रों की व्यवस्था की गई, हर अंतिम क्षेत्र तक क्या है हमारे क्या है वोट के लिए व्यवस्था की गई। सारे राज्यों के विधानसभा चुनाव भी लोकसभा के साथ ही हुए, तो केवल ऐसा नहीं था कि लोकसभा चुनाव हुए, वहां राज्यों की राज्य विधायिका के लिए भी चुनाव किए गए। इस समय कुल सत्रह करोड़ मतदाता पंजीकृत किए गए, जिसमें पचासी प्रतिशत लोग निरक्षर थे। लगभग कितने सत्रह करोड़ मतदाता लोगों ने क्या की थी वहां पे पंजीकृत थे, जिन्होंने वोट दिया। तो आपको खास बातें बोला जाए तो ये सब चीजें वहां पे आपको डालनी होंगी बच्चे, ठीक है। चलो आगे देखते हैं अब क्या आ रही है, जमींदारी प्रथा का खात्मा, ठीक है। तो ये क्या था भाई जमींदारी प्रथा, क्योंकि तो अंग्रेजों के टाइम क्या थे, अंग्रेजों ने क्या किया था लगान वसूलने के लिए, है ना, क्या किया था, अलग अलग जगह जमींदारों को बता दिया था। हमारे यहाँ गौटिया पारा के थे ना गौटिया, तो वो वही थे कि उस टाइम क्या थे जमींदारों के जमींदारों के द्वारा उनको क्या किया गया था, वो अधिकार दिया गया था कि वो पूरे गांव से क्या करेंगे, लगान वसूलेंगे, फिर किसको देंगे, अंग्रेजों को देंगे, है ना। तो यही व्यवस्था क्या चली आई थी, लेकिन उस समय क्या थी, असंतुलन की स्थिति थी, मतलब किसान अपने जमीन पर अधिकार नहीं था, किसान पूरा अनाज उगाते थे लेकिन उनको एटलास किसको, अंग्रेजों के हाथों में देना पड़ता था। तो इसी प्रथा को क्या किया था लोग, हमारी जो नई सरकार बनी थी उन्होंने इसको खत्म कर दिया था, ठीक है। लगभग 200 लाख किसानों को क्या किया गया था, उन्होंने आ, आ, जो कृषि खेत थे वो आवंटित किए थे, कृषि जगहों का उन्होंने क्या किया थे, वितरण किया था। तो ये सब क्या था, जमीन प्रथा का जब हमने खत्म किया तो क्या किया था, कृषि का फिर से क्या किया था, हमने नया तरीका से अपनाया था, ठीक। चलो आगे आते हैं, हम क्या आते हैं अब हिंदू कोड बिल। अब हमने किसमें आ गए भाई, हिंदू कोड बिल। तो इसके सभी प्रश्न देख लेते हैं। पहले पहला प्रश्न क्या है, हिंदू कोड हिंदू कोड बिल नहीं बनता तो क्या होता भाई, तो मतलब हमें महिलाओं के आपको क्या बताना पड़ेगा कि सामाजिक स्थिति बतानी पड़ेगी कि हिंदू कोड बिल नहीं बनता तो क्या होता, समाज में असंतुलन होता, अभी महिलाओं का अधिकार पूर्ण नहीं मिलते, बहुविवाह प्रथा चलता रहता, महिलाओं पर प्रताड़ना चलती रहती। आपको ये सब पॉइंट लिखने होंगी। हिंदू कोड बिल कानून पारित नहीं होता तो भारत में महिलाओं की स्थिति क्या पर प्रभाव क्या पड़ता, वही चीज आ गई। हिंदू कोड बिल सर्वप्रथम संविधान में किसने प्रस्तुत किया था भाई, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने किया था।
हिंदू कोड बिल स्त्री पुरुष समानता को कौन कौन से अवसर देता है, क्या देता था भाई? शादी आप, शादी आपको एक ही विवाह करना है, केवल उस टाइम क्या था, पति का ही विवाह कर सकता था लेकिन पत्नी नहीं कर सकती थी। तलाक देने का अधिकार केवल पुरुष को था, संपत्ति पर अधिकार केवल पुरुष को था। तो ये सब चीजें क्या की हमने चेंज की, ठीक है। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने मंत्रिमंडल से त्यागपत्र क्यों दिया? त्यागपत्र इसलिए दिया था क्योंकि क्या था, वो चाहते थे कि आम चुनाव के पहले ही इस मुद्दे पर बात की जाए, लेकिन क्या कहा सांसद के जो पहले के नेता थे उन्होंने क्या कहा कि भाई इसको आम चुनाव होने दो उसके बाद बात करेंगे। तो इसी से निराश होकर क्या किया था डॉक्टर भीम भीमराव अंबेडकर ने वहां से त्यागपत्र दे दिया था, ठीक है। चलो हिंदू कोड बिल को अच्छे से समझ लेते हैं। हिंदू समाज में महिलाओं के अधिकारों को स्थापित करने, जातिवाद को कमजोर करने तथा देश भर में हिंदुओं के परिवार और संपत्ति संबंधित कानून को व्यवस्थित करने के उद्देश्य से एक व्यापक हिंदू कोड बिल तैयार किया गया था, ठीक है। तो हिंदू कोड बिल क्या था भाई? हिंदू समाज में महिलाओं को इक्वली राइट्स देने के लिए, संपत्ति का अधिकार देने के लिए क्या किया कि हिंदू कोड बिल लाया गया था, ठीक है। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने इसको तैयार करके संविधान सभा में पेश किया था। किसने पेश किया था? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने, ठीक है। प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू भी इसके समर्थन में थे, मगर रूढ़िवादी हिंदुओं ने इसका कड़ा विरोध किया। अतः पहले आम चुनाव के बाद इसे उठाने का निर्णय हुआ। इससे दुखी होकर डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने मंत्रिमंडल से त्यागपत्र दे दिया, ठीक है। प्रश्नों के उत्तर मिल गए। हिंदू कोड बिल क्या था, ठीक है, इसको तैयार करने के लिए किसने किया था? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने। उन्होंने त्यागपत्र क्यों दिया था? क्योंकि क्या था, इसको क्या कहा गया संविधान सभा ने कि पहले आम चुनाव के बाद हम निर्णय लेंगे, तो उससे क्या हो गया, वो दुखी हो गए थे, इसलिए क्या किया था उन्होंने संविधान सभा से त्यागपत्र दे दिया था, ठीक है। अब इसकी महत्वपूर्ण बातों पे आए कि हिंदू कोड बिल में क्या क्या नई महत्वपूर्ण बातें थी, तो देखो इसकी महत्वपूर्ण बातें क्या थी। अगर परिवार की मुखिया की मृत्यु बिना वसीयत बनाए हो जाती है तो उसकी संपत्ति में से उसकी पत्नी, पुत्रियों को भी पुत्रों के बराबर अधिकार मिलेगा। पहले क्या होता था, अगर हमारे दादा परदादा खत्म हो गए है ना, तो उनके बेटों को ही मिलता था, हमारी बुआ हो गई, बुआ दादी हो गई है ना, उनको कोई अधिकार नहीं मिलता था, या मम्मियों को भी नहीं मिलता था। लेकिन उसके बाद क्या कहा गया कि अगर किसी किसी परिवार में अगर कोई मुखिया खत्म होता है तो वो अगर और वसीयत नहीं लिख के गया तो उसके जो भी कार, उसकी जो भी वसीयत संपत्ति होगी वो सभी में इक्वली बटेगी, ठीक है। पति या पत्नी के जीवित रहते दूसरा विवाह करना अवैध ठहरा गया। पहले क्या है, बहु बहु पत्नी विवाह चालू था, मतलब पति कितनी भी शादियां कर सकता था लेकिन पत्नी और शादियां नहीं कर सकती, तो इसलिए क्या किया गया, बहु पत्नी विवाह को खत्म कर दिया गया। पर एक अगर एक, एक आपका कोई पति है और पत्नी है तो आप क्या दूसरा विवाह नहीं कर सकते, ठीक है। पति पत्नी दोनों को विशेष परिस्थिति में तलाक लेने की मांग की गई। ऐसा नहीं है कि तलाक सिर्फ पुरुष मांग सकता है, महिलाओं को भी राइट दिया गया। अंतरजातीय विवाह को कानूनी मंजूरी दी गई, ठीक है कि भाई अंतरजातीय विवाह कर सके। अभी भी क्या है जी, जातिवाद बहुत ज्यादा है, तो जातिवाद को कम करना है, देश को अगर हमें अखंड भारत बनाना है तो हमें क्या है, जातिवाद को खत्म करना बहुत जरूरी हो जाता है, ठीक है। किसी भी जाति के बच्चों को गोद लेना वैध माना गया। पहले क्या, जैसे ब्राह्मण है तो ब्राह्मण को गोद लेगा, कुर्मी है तो कुर्मिशला ली, ऐसा नहीं है। अब क्या बना गया है कि भैया आप कोई अगर दंपत्ति है जिसका कोई संतान नहीं हो रहा है तो आप किसी भी अन्य जाति के बच्चों को भी गोद ले सकते हो, ठीक है। तो ये सब चीजें क्या कही हिंदू कोड बिल में लाई गई, ठीक है। तो अगर हिंदू कोड बिल नहीं होता तो क्या होता भाई, इसका प्रभाव क्या होता, महिलाओं की स्थिति में अभी भी वो, वो समानता नहीं आती, बहुपत्नी विवाह चलता रहता, पत्नी जो महिलाओं पर प्रताड़ना चलता रहता, ठीक है, जातिवाद की प्रॉब्लम चलती रहती, क्योंकि हमने क्या किया, जाति अंतरजातीय विवाह को प्रोत्साहन दिया, ठीक है, अभी भी जातिवाद चलता रहता, कई बच्चे लोग अभी भी क्या होते हैं अनाथ होते, तो ये सब चीजें क्या हुई है, जब हिंदू कोड बिल आया तो उसका प्रभाव हुआ कि महिलाओं की स्थिति अच्छी हुई, उनको सामाजिक समानता मिली, संपत्ति के अधिकार मिला, उनको इक्वली पुरुषों के समान कुछ कुछ चीजें और अधिकार मिली, अधिकार उनको संपत्ति में अधिकार मिला, ठीक है, बहुपत्नी विवाह खत्म हुआ है ना, शिक्षा का अगले आगे बढ़ी, तो ये सब चीजें क्या है आपको वहां पे आंसर में डालनी होगी, ठीक है। चलो आगे चलते हैं। भाषा आधारित प्रदेश गठन से क्या क्या सकारात्मक प्रभाव हुए, मतलब क्या अब पढ़ना है हमको राज्यों का गठन, ठीक है, राज्यों का गठन होगा तो किस तरीके से राज्यों का गठन हुआ, कौन से आयोग बने, आपको ये सब चीजें आंसर वहां पे पढ़नी है, ठीक है। चलो देखते हैं राज्यों का पुनर्गठन और राज्य पुनर्गठन आयोग, ठीक है। जब भारत आजाद हुआ तो उस टाइम ज्यादातर राज्य कैसे थे, प्रांतीय राज्य थे, ठीक है, या तो रियासतें थी, ठीक है। तो रियासतें क्या थी, जैसे हैदराबाद हो गया, जूनागढ़ हो गया, है ना, ये सब क्या थे, रियासतें थी, यहाँ राजा महाराजाओं का शासन था। वही प्रांत कैसे थे, वहाँ के थे मध्य, मध्य प्रदेश प्रांत था, है ना, हमारा महाराष्ट्र प्रांत था, तो ये सब प्रांत ऐसे थे जहाँ क्या थी, विधायिका कार्यप्रणाली चल रही थी। लेकिन ठीक है, जब आज़ादी हुई तो क्या हुआ कि आखिर अलग-अलग राज्यों को, जैसे रियासतें हैं, ये राज्य है, तो उनको कैसे समावेश किया जाए भारत में, है ना, भाषाई आधार पर किया जाए तो ये डर लगा कि क्षेत्रीयवाद की भावना ना बढ़ जाए, लोग अपने अपने क्षेत्र में ज़्यादा चीज़ें ना करने पड़े, है ना। एक तो क्योंकि उस टाइम हमको भारत को केंद्रीकृत करना था, और अगर हमें क्षेत्र भाषाई आधार पर कर देते तो फिर उसमें क्या होता था, अपनत्व की भावना ज़्यादा बढ़ जाती। अभी भी संविधान क्या थी, एक निर्णय पे नहीं पहुंच पाई थी कि भाई हमें राज्यों का पुनर्गठन कैसे करना है, भौगोलिक आधार पर देखे आदि, क्योंकि क्या आदिवासी भी थे, वन अंचल भी थे, पिछड़े जातीय भी थी, है ना, भाषाई आधार पर अलग थे, क्षेत्रीयवाद अलग था, तो ये सब चीजें बहुत ज्यादा दिक्कत हुई। इसी बीच क्या हुआ, संविधान सभा में 1948 में भाषाई राज्य पर एम के दर के नेतृत्व में आयोग की नियुक्ति हुई। इस इन्होंने महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश में व्यापक जन आंदोलन के चलने से क्या हुआ, उन्नीस सौ बावन में तेलुगु भाषी स्वतंत्रता सेनानी पोट्टी श्री रामुलु ने क्या किया, अलग आंध्र प्रदेश बनाने के लिए क्या किया, हड़ताल किया, फिर उनकी मृत्यु हो गई। इसलिए क्या हुआ, जल्दी जल्दी हमें क्या किया, आंध्र प्रदेश राज्य बनाना पड़ा। आंध्र प्रदेश राज्य बना तो क्या हुआ भाई, इसके साथ ही मद्रास प्रांत का शेष तमिल भाषी राज्य बनाया गया, तमिलनाडु बना। तो ये क्या हुआ, भाषाई आधार पर शुरू हो गए। तो इसी के बाद क्या हुआ भैया कि अब जो देश, जो राज्य है वो भाषाई आधार पर बनने शुरू हुए। तो इसके क्या सकारात्मक पहलू हुए थे भाई, सकारात्मक पहलू की बात की जाए तो भाषाई आधार पर राज्य बनाने से भारत का विघटन नहीं हुआ, बल्कि राष्ट्रीय एकता को बल मिला, क्योंकि विभिन्न भाषा बोलने वाले देश में अपने लिए एक सम्मानजनक जगह पाई और अपनी भाषा संस्कृति को विकसित करने का मौका पाया। जैसे ये अब जरूरी नहीं था कि जो उन्नीस सौ छियालीस सैंतालीस में ही हुआ, उसके बाद जो छप्पन में राज्य के राज्यों का विघटन हुआ, राज्यों निर्माण हुए तो उसके बाद ही वही वही रहे। नहीं, धीरे धीरे क्या हुआ, जैसे जैसे जरूरतें हुई हमने राज्यों का और निर्माण किया। जैसे 2000 में क्या मध्य प्रदेश से छत्तीसगढ़ अलग हुआ, क्योंकि हमारी भाषा अलग थी, हमारे कल्चर अलग थे, हमारी जो आदिवासी क्षेत्र थे वो अलग थे, इसलिए क्या किया मध्य प्रदेश से क्या छत्तीसगढ़ को अलग किया गया, बिहार से झारखंड को अलग किया गया, है ना। तो ये सब चीजें क्या हुई, हमारे विघटन हुए, मतलब क्या राज्यों का फिर से क्या पुनर्गठन किया गया, तो ये समय समय पर हुआ, ठीक है। तो इससे क्या हुआ, ऐसा नहीं हुआ कि विकेंद्रीकरण हुआ या राज्य बटे, इससे क्या हुआ, अपने लोग जब आसपास रहते हैं तो उनकी सोच एक जैसे डेवलप होगी, एक जैसे सोच डेवलप होगी तो वो क्या है, एटलास्ट अपने देश के बारे में सोच पाएँगे, है ना। यहाँ पे कोई और है, बाजू में कोई और है, तो उनकी जब सोच ही नहीं बनेगी तो वो कैसे अपने राष्ट्र के बारे में सोच पाएँगे। तो क्षेत्रीयता से ये चीजें घाटा नहीं हुई, हमें फायदा हुआ कि क्षेत्रीयतावाद से ये हुई कि वो दोनों हर राज्य अपने आप में एक गुट हुआ, एक गुट होने के बाद क्या उसने देश के विकास में सहायता दी, ठीक है। भाषाई आधार पर राज्य बनने से प्रशासनिक दक्षता में वृद्धि हुई, क्योंकि छोटे राज्यों में प्रशासन की सुव्यवस्था बनाना आसान हो गया, है ना। कि बड़ा सा राज्य आप देख रहे हो, जैसे महाराष्ट्र था, महाराष्ट्र में क्या था उस टाइम गुजरात भी आता था, तो महाराष्ट्र गुजरात इतने बड़े थे, महाराष्ट्रियन को देखना गुजरात को, इसलिए अलग अलग कर दिया जाए तो महाराष्ट्र को हम एक प्रशासनिक अधिकारी को दे सकते हैं, गुजरात को एक प्रशासनिक तरीके से चलाया जा सकता है, क्योंकि अगर क्षेत्रीय अलग है, वहाँ की कल्चर अलग है, वहाँ के लोग रहन सहन अलग है, वहाँ की कार्यविधि अलग है, तो हमें क्या उनके लिए प्रशासनिक चीजें भी अलग अलग करनी पड़ेगी, इसलिए क्या हुआ प्रशासनिक सुविधाएं हुई, ठीक है। क्षेत्रीय आकांक्षाएं संतुष्ट होने से क्षेत्रीय विकास तेजी हुआ तथा स्थानीय लोगों को स्थायी संसाधनों के लाभ मिलने लगा, ठीक है। जैसे महाराष्ट्र हो गया, गुजरात, मध्य प्रदेश, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, कर्नाटक, ये सब चीजें क्या हुआ अलग अलग तरीके से बटे, तो वहाँ अपने अनुसार उन्होंने कार्य किया, प्रशासनिक व्यवस्था वहाँ के लोगों के हिसाब से की गई, तो क्या हुआ जो शासन करने में व्यवस्था थी वो बहुत हमें आसानी हुई, ठीक है। इसलिए क्या हुआ भाषाई आधार पर जब हमने विभाजन किया तो वो कहीं ना कहीं हमारे देश के लिए सकारात्मक हुआ, ठीक है। तो आपको ये सब चीजें पॉइंट वहां पर डालनी होगी, ठीक। चलो आगे देखते हैं राज्य पुनर्गठन आयोग, ठीक है। केंद्र सरकार ने सन उन्नीस सौ तिरपन में भाषा के आधार पर राज्यों के पुनर्गठन के लिए आयोग बनाया, फजल अली अध्यक्षता में गठित की गई, इसलिए क्या है फजल अली आयोग कहते हैं इसको, ठीक है। राज्यों के सीमांकन के मामले में कार्यवाही करना था, इसे अपनी रिपोर्ट में स्वीकार किया कि राज्यों की सीमाओं का निर्धारण वहां की बोली जाने वाली भाषा के आधार पर हुआ। तो अगर आपको पूछा जाए, क्वेश्चन आ जाए कि राज्यों का पुनर्गठन कौन से आयोग के सिफारिश पर हुआ, तो कौन से फजल अली आयोग की सिफारिश पर हुआ, ठीक है। इस आयोग की प्रमुख सिफारिशों को देखा जाए तो भारत की एकता सुरक्षा की व्यवस्था बनी रहनी चाहिए, राज्यों का गठन भाषा के आधार पर किया जाना चाहिए, भाषी और सांस्कृतिक सजातीय का ध्यान रखा जाना चाहिए, वित्तीय और प्रशासनिक विषयों की ओर से उचित ध्यान देना चाहिए। इन्होंने क्या किया था, सिफारिश की थी, ठीक है। तो इसी के आधार पर क्या हुआ, हमारे देश में उस टाइम 1956 में राज्य पुनर्गठन आयोग पारित हुआ। इसके आधार पर 14 राज्य और 6 केंद्र शासित प्रदेश बनाए गए। भारतीय संविधान में वर्णित मूल वर्गीकरण चार श्रेणियों को समाप्त कर दिया गया। स्वायत्त राज्य और केंद्र शासित प्रदेश ही रखी गई, ठीक है। जब स्वतंत्रता हुई थी तो उस टाइम क्या थे, राज्य अलग अलग बटे थे, केंद्रीय रियासतें हो गई, प्रांतीय राज्य हो गई, या कोई वित्त आयोग, मतलब अलग अलग राज्य बांटे गए थे, तो उनको सबको खत्म कर दिया गया। उसके बाद ही क्या किया गया भैया, कौन से रखे गए, स्वायत्त राज्य, केंद्र शासित प्रदेश, इतने ही रखे गए, ठीक है। तो क्या किए गए, ये फजल अली आयोग के सिफारिश पे हमने बनाए, ठीक है। तो अगर आपको राज्य गठन आयोग से आया है तो आपको इतना आंसर लिखना होगा, ठीक है। अगर सकारात्मक पहलू को बोले तो आपको इतना आंसर लिखना होगा मेरे बच्चों, ठीक है। चलो आगे चलते हैं, योजनाबद्ध विकास। योजनाबद्ध विकास मतलब क्या आती है, जब हमारा देश आजाद हुआ तो उस टाइम क्या थी, बहुत ज्यादा गरीबी थी, है ना। तो इतनी ज्यादा दिक्कतें थी कि हम समझ भी नहीं पाते थे कि कैसे विकास किया जाए। इसलिए क्या गया, क्रमबद्ध योजनाओं को अपनाया गया, पंचवर्षीय योजनाएं कि हम इस पांच साल में इस क्षेत्र का विकास करेंगे, अगले पांच सालों में इस क्षेत्र का विकास करेंगे। तो इसी को क्या किया नेहरू जी ने पंचवर्षीय योजनाएं चालू की। पहले पंचवर्षीय योजना कब चालू हुई थी भाई, उन्नीस सौ इक्यावन से उन्नीस सौ छप्पन। यहाँ पे कृषि क्षेत्र की महत्व दिया गया था, ठीक है। यहाँ पे उद्योगों को ध्यान दिया गया। हमारे यहाँ जो भिलाई में क्या हुआ, जो बीएसपी लगा है ना, तो वो ये द्वितीय पंचवर्षीय योजना में ही स्थापित हुई थी, ठीक है। तो पंचवर्षीय योजना में क्या हुआ है, अलग अलग सेक्टर को देखा गया कि हम कौन से सेक्टर में कितना रोजगार दें, कैसे उनको विकसित करें। प्रथम पंचवर्षीय योजना में कृषि को विकसित किया गया, वहाँ नए नए औद्योगिकरण अपनाए गए। फिर देखा गया कि उतना सफलता नहीं मिले तो उद्योग में आए। उद्योग से क्या समझे कि जो उद्योग जब हम स्थापित करेंगे, बड़े उद्योग जैसे लोहा उद्योग हो गया, लोहा कोयला उद्योग, जब यहाँ पे हम स्थापित करेंगे तो लोग क्या होगा, जो कृषि क्षेत्र में बहुत ज़्यादा रोजगार की समस्या है तो लोग यहाँ उद्योगों में काम करने आएंगे। तो इस तरीके से क्या है, क्रमबद्ध विकास योजनाओं को हमारे अपनाया गया, ठीक है। चलो चलो हम आ जाते हैं अपने अगले टॉपिक, विदेश नीति और पड़ोस के साथ संबंध, ठीक है। तो जब हम आजाद कब हुए थे, उन्नीस सौ सैंतालीस में, है ना, और उसी टाइम क्या हुआ था, द्वितीय विश्व युद्ध समाप्त हुआ था, ठीक है। तो द्वितीय विश्व युद्ध समाप्त हुआ तो क्या हुआ था, बहुत सारे देशों पे क्या थी, आर्थिक स्थिति से परेशान थे, उनके देश क्या टूटे हुए थे, है ना, कई भागों में कई देशों का, का बंटवारा हो गया था। तो ये सब चीजें क्या थी, पूरे विश्व स्तर पे बहुत ज्यादा प्रॉब्लम चली रही थी, ठीक है। तो उसी के साथ क्या था, भारत चाहता था सह अस्तित्व, सबको अपने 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 अधिकार, अपने अपने क्षेत्र में का, काम करने का अधिकार मिले, मतलब वो अपने देश की संप्रभुता डिसाइड कर सके, भारत ये चाहता था, ठीक है। लेकिन उस टाइम क्या था, जैसे ही हमारा द्वितीय विश्व युद्ध खत्म हुआ तो पूरा विश्व क्या है, दो गुटों में बंटने लगा। एक गुट था अमेरिका गुट, दूसरा गुट था सोवियत रूस का गुट, ठीक है, जिसे हम यूएसएसआर कहते थे। तो पूरे देश क्या थे, ये दो खेमे में बंटने लगे। लेकिन भारत चाहता था कि वो इंडिविजुअल ही रहे, क्यों? क्योंकि वो किसी भी गुट में शामिल होकर नहीं चाहता था। इसलिए क्या गुट निरपेक्षता की नीति अपनाई गई कि सभी देशों को अपने क्षेत्र में हर तरीके से अधिकार मिले, है ना, वो किसी भी एक क्षेत्र के साथ ना जाए, जो अंतर्राष्ट्रीय संधियां हो वो किसी एक देश के आ, उद्देश्यों को देख के ध्यान में रखकर ना बनाया जाए। तो ये सब चीजें क्या थी उस टाइम लाई गई, ठीक है। लेकिन कहीं ना कहीं क्या था, जो भारत था वो सोवियत रूस की ओर झुका। झुकने का कारण क्या था कि जो अमेरिका था उसके वो किस, जब हमारा पाकिस्तान था वो क्या था, अमेरिका के साथ जुड़ा हुआ था। मतलब जो वॉर होते थे कुछ भी होता था तो क्या करता था, अमेरिका पाकिस्तान को सहायता देना देता था। तो इसलिए क्या है, एटलास्ट हमें भारत को क्या है सोवियत रूस के साथ जाना पड़ा, ठीक है। तो इसी के लिए क्या लाया था, कुछ नियम लाए गए, अलग अलग देशों से संधियां की गई। तो इसी के बीच क्या आया है, एक पंचशील समझौता, ठीक है। तो पंचशील समझौता क्या था भाई, पंच क्वेश्चन देखे जाए तो पंचशील सिद्धांत कब और किसके साथ हुआ था, इसके सिद्धांत क्या थे, ठीक है। अगर ये क्वेश्चन आता है तो क्या था भाई, भारत ने उन्नीस सौ चौवन में चीन के साथ परस्पर संबंधों के लिए एक समझौता किया जिसे पंचशील के नाम से जाना जाता था। तो किसके किसके मध्य हुआ था भाई, भारत और चीन के बीच कब हुआ था, उन्नीस सौ चौवन में। अब इसके प्रमुख सिद्धांत क्या थे, तो एक दूसरे की क्षेत्रीय अखंडता और प्रभुता का सम्मान करना, एक दूसरे पर आक्रमण नहीं करना, एक दूसरे को अंदरूनी मामलों में दखल न करना, बराबरी और परस्पर हितों के लिए सहयोग और शांतिपूर्ण सहअस्तित्व। भारत ने अपने सभी पड़ोसी देशों के साथ सैद्धांतिक रूप से इस नीति का पालन करने का प्रयास किया। तो ये सब क्या थे, शांतिपूर्ण सहअस्तित्व, पांचवा ये है, ठीक है। तो आपको यहाँ तक ही लिखना है, अगर लिखोगे फिर इसको नीचे लाइन में लिखना, ठीक है। तो ये क्या थे, पंचशील समझौते थे, लेकिन चाइना इस पे नहीं माना। उन्नीस सौ बावन जो इंडो चाइना वॉर हुआ था, इनका उन्होंने सबकी धज्जियां उड़ा दी थी, ठीक है। लेकिन आपको कहना है कि क्या कब हुआ था, तो उन्नीस सौ बावन में हुआ था, किन देशों के मध्य, भारत और चीन के मध्य। इसमें क्या पॉइंट थे भाई, कि एक दूसरे की क्षेत्रीय अखंडता और संप्रभुता को हम ध्यान में रखेंगे, एक दूसरे पर आक्रमण नहीं करेंगे, अंदरूनी मामलों में दखल नहीं देंगे, बराबरी और परस्पर हितों के सहयोग करेंगे, शांतिपूर्ण सहअस्तित्व को अपनाएंगे। ये सब बातें कही गई थी, लेकिन ये सिर्फ कागजी थी, ऐसा कुछ भी नहीं हुआ था। चीन ने हर तरीके से दखल किया और उन्नीस सौ बासठ का जो अभी जो विश्व युद्ध था, ये क्या उसका परिणाम हम देख ही चुके थे, ठीक है। तो आपको अगर उन्नीस पंचशील सिद्धांत का क्वेश्चन आता है तो आपको इतनी पूरी चीजें यहाँ पे लिखनी होगी, ठीक। चलो आगे चलते हैं, पंजाब आंदोलन और असम आंदोलन। तो उस टाइम क्या हो रहा था, जैसे हमारी आज़ादी हुई, क्षेत्रीय आधार पर क्या हुए, देश बने, तो उस टाइम सबसे बड़ी समस्या आई थी कि हर, जैसे एक घर में दस लोग होते हैं ना, तो दस ही लोगों को क्या हम एक ही समय में क्या संतुष्ट नहीं कर सकते, ठीक है। कभी कभी होता है कि कोई बड़ा भाई नाराज हो जाता है, कभी छोटे को कुछ प्रॉब्लम हो जाती है, कभी किसी की बीवी कुछ हो जाती है, तो ये क्या है, हमारे उनके घर में चलते थे। तो यही चीज़ है, घर में जब सब एक के साथ रहते ना तो देखते ना बहुत दिक्कत होते, कोनो खाना नहीं मिलते, कोनो कहीं और चीज़ पर, कोई मम्मी मन किचन में ना, ना याद रही कहीं चीज़ पर, हो पापा मन कहीं और चीज पर अपन लड़त रही, तो ये सब का है, घर में जब अतका जन रही थे दस पंद्रह जन, तो वो तो चीज होते। तो सेम चीज का हुई से उस समय बंटवारा के बाद, बंटवारा के बाद का हुई से राज्य बनी, राज्य बनी तो राज्य मंत्री बहुत दिक्कत हुई, तो यही सब चीज का हुई थी हमारे देश की राजनीति में भी देखे मिली, ठीक है। तो का उस टाइम में क्या हुआ था कि पंजाब और असम आंदोलन ये बहुत बड़े हाईलाइटेड थे। पंजाब के लोग क्या चाहते थे कि हमें जो सिख लोग हैं उनको यहाँ ज़्यादा प्रायोरिटी दी जाए, जैसे भाखड़ा नांगल बांध है तो वहाँ का पानी हमको ज़्यादा दिया जाए, जो भारतीय सेना है वहाँ से सिखों को भर्ती किया जाए, ठीक है।
असम में लोग चाहते थे कि असम और बांग्लादेश आसपास थे तो वहाँ के जो शरणार्थी आ रहे हैं उनको हटाया जाए, असम में जो चाय बागान है वहाँ नहीं जा, जो असम के लोग हैं उसको दिया जाए। तो ये सब चीजें क्या थी, असम और पंजाब में आंदोलन चल रहे थे, ठीक है। तो इन दोनों में समानताएं देखिए तो समानताएं क्या थी, असम और पंजाब दोनों में ही आंदोलन राजनीतिक स्वायत्तता चाहते थे। दोनों आंदोलन का मुख्य उद्देश्य था संविधान में संशोधन कर राज्य को अधिक अधिकार दिया जाए, ठीक है। तो जब संविधान बना था तो ज्यादातर चीजें क्या थी, केंद्र के हाथों में थी, लेकिन राज्यों को दी गई थी। लेकिन ये क्या चाहते थे कि और अधिकार किनको, राज्यों को दिया जाए, ठीक है। दोनों राज्यों के आंदोलन का यह प्रमुख मांग थी कि राज्य के संसाधनों का अधिकार लाभ राज्य के लोगों को दिया जाए और अन्य राज्य के लोगों को नहीं। ये बात वो चाहते थे और ये बात कहीं ना कहीं सही भी थी कि अगर आपके राज्य है तो आप वहाँ के संसाधन क्या है उन्हीं राज्यों को भी उपयोग के लिए दो, बाहर वाले को ना दो, ठीक है। ये उनकी मांगे थी और वो उस टाइम के लिए वो उनके लिए वो सही भी थी, ठीक है। तो अगर असमानताएं की बात की जाए तो पंजाब का आंदोलन राजनीतिक के साथ साथ धार्मिक भी था, क्योंकि यहाँ जो पूरे थे वो क्या थे, सिख थे, लेकिन असम में नहीं था। असम के पूरे लोग वहाँ पे मतलब क्या थे, पंजाब में सिख थे तो पूरे सिख, सिख समुदाय उसमें था, लेकिन असम में क्या थे, अलग अलग जनजातियां भी थे, तो पर्टिकुलर कोई एक धर्म में आधारित नहीं था, ठीक है। पंजाब आंदोलन में भाखड़ा नांगल बांध के पानी और सेना में सिखों की भर्ती की मांग शामिल की गई थी, जबकि असम में आंदोलन में शरणार्थी की समस्या शामिल थी, है ना। यहाँ पे क्या किया गया, भाखड़ा नांगल बांध को पानी को पंजाब को दिया जाए, भारतीय सेना में सिखों की भर्ती की जाए, ये इनकी मांग थी। बल्कि जो असम में मांग थी वो शरणार्थियों को लेकर थी, क्योंकि क्या थे उस टाइम बांग्लादेश के लोग शरणार्थी क्या थे बाहर, और उस टाइम बांग्लादेश क्या था भाई, पाकिस्तान का पार्ट था, तो वहां से लोग क्या करते असम में आते थे। जब आपके घर में कोई व्यक्ति आ जाएगा, चलो दो दिन रहा, तीन दिन रहा, चार दिन, जब वो आपके घर में जबरदस्ती रहने लग जाएगा तो आपके घर में क्या होगी, खाने की दिक्कत होगी, रहने की दिक्कत होगी, आपसी खटपीट होगा। तो यही सब चीज की ना असम में थी। तो असम के लोग चाहते थे कि शरणार्थियों को बाहर भेजा जाए, ठीक है। असम में संसाधनों, चाय बागानों पर नियंत्रण अन्य राज्य के लोगों बंगाल का था, जबकि पंजाब में संसाधनों पर नियंत्रण पंजाब के लोगों का था, लेकिन उनका लाभ दूसरे लोग ले रहे थे, ठीक है। तो वहाँ के चाय बागानों पे बंगाल के लोग थे, तो असम चाहते थे, असम के लोग चाहते थे कि वो लोग जाए। भाखड़ा नांगल बांध पे नियंत्रण पंजाब के लोगों का था, लेकिन उसका पानी क्या है तो दूसरे लोग यूज कर रहे थे। पंजाब के आंदोलन को दबाने हेतु सैनिक कार्रवाई करनी पड़ी थी, बल्कि असम में ऐसा कुछ नहीं हुआ था। वो धीरे धीरे क्या थे, उनकी मांगों को समझी गई, बातें की गई और वहां से खत्म होने हो गई। लेकिन पंजाब में क्या था, हमें ऑपरेशन ब्लू स्टार अपनाया गया था, वहाँ पे जो बहुत ज्यादा जब बढ़ गई थी, सोनिया गांधी ने क्या किया था, ब्लू स्टार चला के वहाँ हमारे अमृतसर के जो अमृतसर में क्या था, हमारा जो गुरुद्वारा है उस पर हमने हमला किया था। तो ये सब चीज़ें क्या थी, पंजाब की जब आप चीज़ें पढ़ते हैं तो वहाँ पे बहुत सारी चीज़ें आपको ऐसी देखने को मिलती, ठीक है। तो ये क्या थी, समानताएं और असमानताएं। ये क्वेश्चन आएगा, तीन मार्क्स में आएगा, तो आपको ये क्या है, समानताएं दो तीन लाइन में और असमानताएं दो तीन लाइन में लिख के खत्म करना है, ठीक है। चलो आगे देखते हैं, भारतीय राजनीति में उन्नीस सौ सड़सठ के बाद प्रमुख राजनीतिक घटनाओं पर प्रकाश डालिए। तो क्या क्या हुई थी भाई भारत बाद में उन्नीस सौ सड़सठ के बाद, तो क्या हुई थी, पहला तो बैंकों का राष्ट्रीयकरण हुआ था, मतलब बहुत सारे बैंक क्या थे, निजी थे। तो उस टाइम जो हमारी प्रधानमंत्री थी सोनिया गांधी, इंदिरा गांधी जी, उनका मानना था कि भाई जो राष्ट्रीय बैंक कहते निजी होंगे, निजी के हाथों में होंगे तो जो लोअर तबका है, कृषक है, मजदूर है, उनको उतना फायदा नहीं मिलेगा। और हमें कृषि का अगर विकास करना है, है ना, तो क्या है उनको भी उस मुख्य धारा से जोड़ना होगा। इसलिए क्या किया गया कि ज़्यादातर बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया। प्रीवियंस की समाप्ति मतलब क्या है, जो राजा महाराजाओं को पेंशन दिया जाता था, उनको जो कुछ और अच्छे राज्य अधिकार दिए गए थे उनको खत्म किया गया। कांग्रेस का विभाजन हुआ, बांग्लादेश युद्ध हुआ। बांग्लादेश युद्ध कैसे कि उस टाइम <coughs> उस टाइम तक क्या था, जो एक साइड था पश्चिमी पाकिस्तान और पूर्वी पाकिस्तान, तो जो पूर्वी पाकिस्तान था वही बांग्लादेश था। तो 1971 के युद्ध के बाद क्या हुआ था, बांग्लादेश स्वतंत्र हुआ था। तो ये युद्ध में क्या था, भारत इनडायरेक्टली दोनों देशों के बीच होने के कारण इस युद्ध में भारत का भी भारत भी शामिल हुआ था। आपातकाल आए थे। तो ये सब क्या है, तो उन्नीस सौ सड़सठ के बाद घटनाएं थी, जिसको क्या है आपको दो दो लाइन में ही लिखना है, तीन मार्क्स का क्वेश्चन आएगा, ज्यादा नहीं लिखना है इसमें, ठीक है। आपातकाल के बारे में लिखना है कि उन्नीस सौ सड़सठ के बाद कई आपातकाल आए, आंतरिक आपातकाल लगाए गए थे, ठीक है, ये चीजें आपको लिख देनी है। बांग्लादेश का युद्ध हुआ था जिसमें उत्तरी पाकिस्तान पश्चिमी पाकिस्तान के अलग होने के कारण बना, जिसके बाद बांग्लादेश आजाद हुआ। कांग्रेस का विभाजन, कांग्रेस का क्या है, बहुत सारे देशों बहुत सालों से चलते तक अंदरूनी मतभेद आने लगे, जिसके कारण कांग्रेस का विभाजन हुआ। तो ये सब चीजें पॉइंट आपको आंसर दो दो लाइन में लिखना है, ठीक है। आगे देखेंगे तो आपातकाल के बारे में अगर आपको पढ़ना है, ठीक है, तो अगर आपातकाल के बारे में स्पेशली क्वेश्चन दे दिया गया, ठीक है, तो आपको क्या लिखना है, भारत के संविधान में यह प्रावधान है कि यदि सरकार यह महसूस करे कि देश में आंतरिक अशांति या विदेशी आक्रमण का खतरा है तो वह आपातकाल लागू कर सकता है, आपको ये लिखना है। फिर आपातकाल का आशय यह है कि सरकार को जरूरत के अनुसार नागरिक स्वतंत्रताओं को स्थगित कर सकती है तथा संसद की शक्तियों को भी सीमित कर सकती है। मीडिया पर भी हर तरह का प्रतिबंध लगाया जा सकता है, ठीक है। आपातकाल क्या होता है कि स्थिति ऐसी आ गई है कि हमें और भड़काऊ भाषण नहीं देना है, लोगों को थोड़ा शांत रखना है, लोगों को बाहर जाने से रोकना है, तो क्या कर सकती है देश में, क्या है आपातकाल लगाया जा सकता है, ठीक है। मीडिया पर प्रतिबंध लगाया जा सकता है कि वो घटनाओं को और ज्यादा मत दिखाए कि लोग और डर जाएं या और कहीं घटनाएं ऐसी हो जाए, जैसे इंडिया पाकिस्तान का युद्ध चल रहा है तो क्या हुआ, क्या है एक धर्म आधारित हो जाता है, तो कहीं ऐसे और हमारे यहाँ सांप्रदायिकता ना बढ़ जाए, तो इस कारण क्या मीडिया पर प्रतिबंध लगाया जा सकता है। संसद की शक्तियों को सीमित कर दिया जाता है कि जो भी अभी तुरंत तुरंत में हमें नियम लेने हैं वो डायरेक्ट क्या है मंत्रिमंडल लेगी, तो ये सब चीज कार्य क्या है आपातकाल के दौरान की जाती है, ठीक है। आपातकाल का एक तरह का असाधारण स्थिति हो सकती है जिसमें कानून और व्यवस्था को बनाए रखने के नाम पर सरकार का कोई भी कदम उठा सकती है, ठीक है। सरकार उस टाइम क्या है आनन फानन में कुछ भी फैसले ले सकती है, ठीक। देश में आंतरिक अशांति के आधार पर आपातकाल केवल एक बार 1975 से 1977 तक लगाया था। इस आपातकाल के पीछे 1971 के बाद अनेक परिस्थितियां जिम्मेदार थी। 1971 में क्या हुआ था, बांग्लादेश का विखंडन पाकिस्तान से, तो क्या थे सांप्रदायिकता बहुत ज्यादा पड़ी थी, तो इसलिए क्या आंतरिक स्थितियों को देखते हुए क्या उस टाइम आपातकाल लगाया गया था, ठीक है बच्चों। तो ये क्या था हमारा ये जो चैप्टर था, हमने राजनीतिक शास्त्र का चौदह चैप्टर खत्म किया, राजनीतिक संस्थाएं और क्या था देशों में परिवर्तन, ठीक है। तो इस चैप्टर से इतने ही क्वेश्चन आएंगे, इससे आपको कुछ करना नहीं है। अगर आप इतने क्वेश्चन को बहुत अच्छे से करते हो और समझते हो, इतना चीज दो बार सुन लोगे, आपका ये चैप्टर तैयार हो जाएगा, ठीक है। तो हम फिर अगले चैप्टर में मिलते हैं, तब तक आप अपनी तैयारी अच्छे से करते रहो और लिखने की प्रैक्टिस बहुत करो, ठीक है मेरे बच्चों। बेस्ट ऑफ लक, अपनी तैयारी इसी तरीके से जारी रखो।